क्या होगा अगर सूरज आसमान से गायब हो जाए? ये देखने के लिए बने रहना वीडियो के एंड तक। क्या होगा अगर सूरज आसमान से गायब हो जाए? आप सुबह सुबह उठो और कामना करो एक अच्छे दिन की, लेकिन उस टाइम पर सूरज ही ना उगे। ये सब जितना सुनने में भयानक लगता है, इसके परिणाम उससे भी ज़्यादा भयानक हो सकते हैं। आइए देखते हैं। तो सूरज गायब होने के बाद तीन दिन तक कुछ नहीं होगा, क्योंकि हमारा एटमॉस्फेयर हमें उसका ही एक रिफ्लेक्शन दिखाता रहेगा। लेकिन तीन दिन बाद शुरू होगी असली तबाही, क्योंकि इस, इस हवा में ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। वैज्ञानिक इस पर रिसर्च कर ही रहे होंगे कि ऐसा क्या हुआ कि सूरज गायब हो गया। तभी पेड़ पौधे धीरे धीरे मरने लगेंगे, क्योंकि पेड़ पौधों का एक उनका खाना बनाने का मतलब उनका फ़ूड बनाने का एक प्रोसेस होता है, जिसे हम फोटोसिंथेसिस के नाम से जानते हैं। लेकिन सूरज ना होने से फोटोसिंथेसिस नहीं हो फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा, क्योंकि फोटोसिंथेसिस उनका एक प्रोसेस होता है जिसमें सनलाइट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, और जब वही नहीं होगी सनलाइट तो उनका फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से धीरे धीरे करके सारे पेड़ पौधे मरने लगेंगे। अंजाम काफ़ी भयानक होंगे क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगा, हवा में स्मोक की तरह धुआँ फैल जाएगा और सारे लोग अंडरग्राउंड बंकरों में होंगे जो कि सरकारी होते हैं। फिर धीरे धीरे जब ऑक्सीजन ही नहीं बचेगा तो लोग जिएँगे कैसे? लेकिन फिर भी अगर तब तक कोई टेक्नोलॉजी आ गई तो ऑक्सीजन सही सलामत रहेगा, लेकिन हवा में ठंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। धीरे धीरे करके सारे समंदर जमने लगेंगे, सारे जो जीव जंतु जो समुद्र के अंदर होते हैं वो सब धीरे धीरे करके मरने लगेंगे। धीरे धीरे सारी दुनिया बर्फ़ की चपेट में आ गई होगी। लेकिन इसका असर नॉर्थ पोल पर नॉर्थ पोल पर कुछ नहीं होगा, क्योंकि उन उनको छः महीने बिना सनलाइट के रहना पड़ता है। छः महीने वहाँ लाइट होती है, लेकिन छः महीने वहाँ पर सनलाइट नहीं होती, तो उन्हें तो इस चीज़ की आदत है, इसलिए वो बच जाएँगे। लेकिन छः महीने बाद जब उन्हें पता लगेगा कि सन की सूरज की रो सूरज धर सूरज आसमान से गायब हो चुका है, तो फिर वो भी टेंशन में आ जाएँगे, क्योंकि वहाँ के पेड़ पौधे जो कि जो कि बिना सनलाइट के जो उगते थे छः महीने तक, वो धीरे धीरे कर कर ख़त्म होने लगेंगे, क्योंकि उनका एक टाइमिंग होता है छः महीने का, जैसे छः महीने बाद अगर उन्हें सनलाइट ना मिले तो वो ख़त्म होने लगते हैं। ऐसे वो भी अंडरग्राउंड बंकर में रहने लगेंगे। पृथ्वी, पूरी पृथ्वी एक बर्फ़ का गोले जैसी दिख रही होगी।
लेकिन उस टाइम पर शायद हम नहीं होंगे क्योंकि इतने कम टेम्परेचर में इंसानों का रहना बिल्कुल इम्पॉसिबल है। और सूरज ना होने से सूरज की ग्रेविटी जो सारे प्लैनेट्स को एक लाइन में जोड़ कर रखती थी, वो हट जाएगी, जिसकी वजह से सारे प्लैनेट पूरे ब्रह्मांड में कहीं ना कहीं घूम रहे होंगे, कहीं ना कहीं जा रहे होंगे एक ड्वार्फ प्लैनेट की तरह। वैसे पृथ्वी भी पूरे वायु, पूरे यूनिवर्स में घूम रही होगी। और अगर वो किसी प्लैनेट या फिर एस्टेरॉयड से टकरा गई तो वो पृथ्वी पूरी ख़त्म हो जाएगी, पृथ्वी का अस्तित्व ख़त्म हो जाएगा, साथ ही साथ हमारा भी। अगर, लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं होता है, वो किसी उल्का पिंड या फिर किसी प्लैनेट से नहीं टकराती है, तब भी तब भी वो सदियों तक ऐसे ही पूरे ब्रह्मांड में घूमती रहेगी और हम इसके अंदर कुछ भी नहीं कर सकते। खैर, ये तो एक कल्पना है और मैं भगवान से यही आशा करता हूँ कि ऐसा कभी भी ना हो। लेकिन इसलिए जो सूरज है उसे भगवान का दर्जा दिया जाता है, क्योंकि अगर सूरज नहीं होगा तो हमारा अस्तित्व भी नहीं बच पाएगा। खैर, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी नई video में किसी नई टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।